हेलो फ्रेंट्स कैसे हो आप सभी लोग फेंटसी टैलेंट हब में अगवार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है इस वीडियो में USGC और FBL के बीच होने वाले आज के दिन के पहले T10 मैच को हम कवर करेंगे लेकिन कुछ जरूरी बात है दोस्तों यह जो मैच है यह ड्रिजडेंट T10 सीरीज के गुरूप बीकप पहला मैच है अभी इन दोनों टीमों ने इससे पहले कोई मैच खेला नहीं है ऐसे में पहला मैच है थोड़ा सा रिस्की रहेगा इस small league में आपको investment कम करना है या फिर average करना है लेकिन नौर्माली जो पहले मैच होते हैं वो grand league ली अच्छे मैच होते हैं क्योंकि आंकड़े सभी के पास available नहीं होते हैं, हमारे पास आंकड़े हैं, आपको provide कर रहे हैं, ध्यान से देखेगा वीडियो को, इसके बाद आप GL का combination तयार करना, लेकिन पहले match में, small league में थोड़ा सा कम investment करना, एक बार मैं match को थोड़ा सा देख लूँ, अगले match में हम investment बढ़ा सकते हैं, तो मैं आपको telegram पर teams provide कराऊँगा, तो आप लोग telegram पर मेरे साथ में रहेगा, जोस्तों वैसे तो सभी players के records निकालने हैं, लेकिन जो कुछ players ऐसे हैं, जिनके record अभी available नहीं है, तलाश रहें, अगर मिल जाते हैं, तो आपको telegram पर हम दे देंगे, तो अगर telegram पर नहीं हो, तो link description में है, जहां पर match का update भी आएगा, और आपको information भी मिल जाएगी, तो उसे join कर लेना, या फिर आप चाहें, तो search कर सकते हैं, telegram open करना, वहाँ पर लिखना, FTH 877, जोस्तों कुछ fake channel मिलेंगे, उनसे बचिएगा अभी, ठीक है, अब शुरुबात करते हैं, मैच है दोस्तो, fan code जर्मनी ड्रेस्डेन में, और जो ground है, वो है rugby cricket ground, अगर पिछ की बात करें, तो इस tournament के अंदर 20 मैचे सोच चुके हैं, 12-12 second betting करने वाली टीम ने मैच को win किया है, average score लगभग 95 के आसपास आपको देखने मिल जाएगा, लगभग 84 से 95 के आसपास average score है, अ साथ में वीडियो को like कर देना, दोस्तो, इन दोनों टीमों के अगर हम recent matches की बात करें, तो last time जब FBL खेल कर आई थी, तो इसने अपने सभी 5 matches को हारा था, और जो USGC ती, इसने तीन मैच में जी ती ती और एक मैच में इसे हार का सामना करना पड़ा था, तो कुल मिला कर, तो USGC की टीम है, वो थोड़ी सी strong team है, अब यहाँ पर हम दोनों टीमों के records को check कर लेते हैं, तो पहला नाम है USGC की तरफ से गोपिनात मनोहरन का, दोस्तों बता दें कि अभी betting order भी fixed नहीं है, जो भी बदलाव होंगे, वो सब आपको टेलेग्राम फरी clear होंगे, तो वहा वरोन दोस्तों आपको मिलेंगे और राउंडर section में, और इन्होंने 22 matches में, दोस्तों जो इनका recent form है, 22, 0, 4, 24 और 0 wicket निकाला था, और total इनके खाते में 18 matches में 113 run, 11 का average है, और 5 पारियों में 3 wicket इन्होंने निकाले हैं, regular गेंदबास नहीं है, कभी गावर गेंदबासी कर लेते हैं, लेकिन नॉर्माली बल्लेबाजी की बात करें, तो average बल्लेबाजी कर लेते हैं, नमबर तीन पर हैं, अभीशेक सहानी, अभीशेक सहानी ने 0, 18, 1, 1 run का score किया, चार matches में 20 run, इनके खाते में शामिल है, फिर अबदुल इस्तानिक जई, ये एक अच्छा pick रहेग ती 10 का नहीं, ये ध्यान रखिएगा, फिर अब तो यहां से सिवाजी रोय, सिवाजी रोय ने 2 match खेले हैं, जिसमें 21 run का score किया है, 150 का strike rate था, 11 run इनका highest score है, फिर अबदुल अंदर, अबदुल अंदार, अबदुल अंदार ने 1 run 1 wicket, 6 run 1 wicket, 10 run 2 wicket, 21 run 0 wicket, बैटिंग उत सकते हैं, हो सकता है कि नंबर 4 तक भी आ जाए, तो ये आपके कैप्टेंसी, वैस कैप्टेंसी के लिए एक अच्छे pick बन सकते हैं, फिर दोस्तों, राजेस, नागराज, इन्होंने 26 run plus 2 wicket, 9 run plus 1 wicket, टोटल 14 का average है, और 18 पारियों में 18 wicket निकाले हैं, सबसे खास बात क्या है कि दो बार ये तीन से उपर wicket निकाल चुके हैं, तो आपके GL में कैप्टेंसी के लिए राजेस, नागराज एक अच्छे pick हैं, फिर जी एन खान, रीसेंट फॉर्म, एक 10, 9, 314 का है, टोटल 76 run खाते में 13 का average है, फिर सतीश, रेड़ी, 30 run plus 2 wicket, 20 run plus 1 wicket, इनके खाते में शामिल है, टोटल 76 run की हैं अभी तक, और आप यहां पर गेंदबाजी दिखे गा, इनकी 16 पारियों में 17 wicket है, और ये भी 2 बार 3 से उपर wicket निकाल चुके हैं, और हर 11 बोल के बाद लगपक आपको wicket निकाल कर दे देते हैं, फिर संदीब गोड़ा है, अभी पिछले पांच वicket शामिल है, और सबसे लास्ट में हैं दोस्तों थरोन इगा, थरोन इगा, दोस्तों ये आपको all-rounder section में मिलेंगे, हलाकि दोस्तों हो सकता है कि इनको betting में प्रमोट कर दिये जाए, वैसे इनका गिंदबाजी में जो performance से थोड़ा सा हमें ठीक लगा, पांच पार पारोल रुबेश, ये वो प्लेयर है, इन्हें मौका दिया जा सकता है, तो इन पर आप नज़र रख सकते हैं, अब यहां से हम बात करते हैं, FBL के बारे में, उमीद करता हूँ दोस्तों उपर के रिकॉर्ट्स आपने चेक कर ली होंगा, जिन लोगों ने वीडियो को करेंगे, दोस्तों अपने ओल राउंडर स्क्षिन में, स्मॉल लीग के लिए, जियल के लिए, कैप्टन राइस, कैप्टन सी की एक अच्छे पेक है, हाला कि दोस्तों बैटिंग सिर्फ 14 का अबरेज है, गिन बाजी में 6 विकेट इनके खाते में शामिल है, फिर यहां से विनी, विनी ने 2, 18, 5 और 2 रनों का स्कोर किया, टोटल इनके खाते में 10 का अबरेज है, फिर है यहां से चमीला बंडारा, चमीला बंडारा, 15, 10, 0, 12, 1, यह इनका रेसेंट फॉर्म है, बैटिंग से 11 का अबरेज है, एक विकेट खाते में शामिल है, हाला कि दोस्तों यह आपको चमीला जो बंडारा है, यह आपको मिलेंगे बोलिंग सेक्शन में, बोलिंग सेक्शन में नजर आएंगे, फिर इसके आदे सो गानीदू, गानीदू की अगर बात की जाए, तो इन्होंने एक विकेट यहां निकाला, कोई विकेट नहीं, फिर लगातार गिनबाज तो इन्हें आप छोड़के चल सकते हैं, ए भी दोस्तों जेजी देश, जेजी देह, जो नाम है इनका, एक रन प्लस एक विकेट, पांच रन पचपर रन, जबर दस्त है, तेरा रन एक विकेट, चार रन का स्कोर है, और दो विकेट निकाले है, और एक पचास इनके खाते में शामिल है, और फिर दोस्तों यहां से है परवीन, परवीन, चार मैचिस, दो इनिंग, तीन ओवर की गिनबाजी, कोई विकेट नहीं मिला, और फिर दुलीब, दो विकेट इन्होंने निकाले है, तो यह कुछ ऐसे प्लान जो सिर्फ टीम में फिलिंग लिए रखे जात पॉर्डिंग जाते हैं, तो आपको एक मिलेगा, इमरान मुहम्मद जो बैटिंग प्लस बोलिंग दोनों करके देंगे, एक यह जो इस्तानिक जई है, डिफरेंशल पिक रहेगा, गेंदवाजी के चलते हैं, तो नौमन इस्तानिक जई, आपके लिए एक अच्छे पिक ब दोस्तों, यहां से और कोई इसा पिक नहीं दिख रहा है, जिसे आप कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकें, टीम कॉम्मिनेशन क्या कहता है, देख लीजिए, जो बैस्ट पिक हैं, हमने टीम में रखें, यहां पर सबसे पहले मनुहरान, आर सिभजी, सिभाजी, जो भी है, आए साहनी, इसके आज आई गुना सीकरा, कप्तान ए अंदार और आर नागराज वाइस कैप्टन है, टी इगा, इसके आज इमरान मुहमद, बंडारा, इस्तानिक जई और अरुन धरन को हमने टीम में शामिल किया है, तो उम्मीद करता हूं दोस्तों, यह जो कॉम्मिनेश